दोस्तों ये बात तो हम सबी जानते है कि इस धरती पर बिना सास लिये या बिना ओक्सिजन के कोई भी इंसान या फिर कोई भी जीव जदो जिनदा नहीं रहे सकता लेकिन वग्या निको को पहली बारी कैसा जीव जिनदा रहे सकता है आज मैं आपको दुनिया के एक ऐसे अद्बूत खुपी वाले जीव के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसके बारे में जानकर आप हैनार रज जाएंगे तो बिलकुल बने रही है में साथ इस वीडियो में पूरे एंट तक और वीडियो को बिलकुल भी स्कीप ना करें नई वीवर चानल को सब्स्राइब तो कर लो और बाज में देख गंटियक बाकर ओल सिलेक कर लेना इसराइल की तेल अभी उनिवर्सिटी के शूद करता हुने इस अद्बुत और रहसे में जिव की खोचकी है यह जिव मचलियों से उर्जा प्राप्त करता है लेकिन इस दोरान वो इने किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुचाता खास बत यह है कि मचलियों अभी इस जिव को नुकसान नहीं पहुचाती है यह परजी वी सालमन फिश एक प्रकार की मचली है उसमें पाये जाते है और यह तब तक जिंदा रहते है जब तक की मचली जिंदा रहती है दोस्तों शोद के साइंटिस ने बताया है कि यह जिव इंसानों या फिर दूसरे जिवों के लिए बिल्कुल भी नुकसान दैक नहीं है हाला कि यह अब तक रहसे ही बना हुआ है कि आखिर इस तरह का जिव पूत्वी पर विकसित कैसे हुआ जो बीना ऑक्सिजन के भी जि जोड़ी नहीं है हाला कि 2010 में भी इटली के शोद करताव को इसी तरह का एक जीव मिला था जिसमें साथ तोर पर माइक्रोकॉंट्रियल डियने नहीं दिखा था हाला कि उसकी उर्जा का स्तुरोथ हैट्रोजन सलफाइड था लेकिन नए मिले इस जीव को तो हैट्रोजन सल के भी जरूरत नहीं है निच्छी थी यह शोद वैग्या निको को विग्यान की एक नई उचाई पर ले जाएगा अगर जानकरी पसंद आया है को ते वीडियो को लाइक जरूर करें अगर आप हमारे चानल पर नहीं होंगे तो चानल को सब्सक्राइब जरूर कर ले आयोब दोस्तों जानकर यह आपको पसंद आया होगी स्क्रीन पर आपको जो दो वीडियो दिखरें उनको भी आप वाच कीजिए तो मैं मिलता आपको नेक्स टूडियो में कुछ ऐसे इंट्रेस्टिन टापिक सार तब तक के लिए थांक्स वर वाचिंग गुडबाई एंट टेक किर वाचिंग.